असलाम अलेकुम इस वीडियो टॉरियल में मैं आपको इंसेर्ट मेन्यू में टेक्स्ट, हेडरेंड फूटर, आर्ट, डेटेंड टाइम, स्लाइड नंबर और अबचेक्ट के मितलब गदाऊंगा चलें शुरू करते हैं, सबसे पहले मैं न्यू स्लाइड करेट करता हूं न्यू स्लाइड करेट करने के बाद, मैं इंसेर्ट मेन्यू में जाता हूं और यहां से टेक्स्ट बॉक्स स्लेक्ट करता हूं और स्लाइड में टेक्स्ट बॉक्स क्रेट करता हूं text box create करने के बाद इसका मतलब क्या है कि आप text box create करने के बाद इसमें कुछ भी लिख सकते हो अपने slide में जो भी अगर कोई picture या फिर shape इंसर्ट की है उसमें आप कुछ भी लिख सकते है इस text box के थूँ इसको आप कहीं भी drop कर सकते हो कुछ पिराइट करने के बाद भी drop कर सकते हो और पहले भी drop कर सकते हो for example यह देखिए जर्म कुछ लिखता हूं इसमें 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 स्कूलिंग स्ट्रीट यहां से इसकी alignment set करता हूं हों में जाकर center कर देता हूं यहां से कहीं पर इसको drop कर सकता हूं इसका style बगर सब किछ चेंज किया जा सकता है इदर से यह आप मेरे इसी playlist में home के मितलग जो lectures हैं जो tutorials हैं इनको देख सकते हैं उसमें मैंने complete home के मितलग guide किया हुआ है इसके बाद यह दो था हमारा text box इसके बाद देखते हैं header and footer header and footer के चीज है मैं आपको हिताता चलूँ header and footer, date and time और slide number यह सेम चीज है चलें देखते हैं अगर मैं header and footer पर क्लिक करता हूँ तो आपको पस यह window open हो जाएगी इस window के क्या मतलब है देखें इस window में first number पर date and time दी हुई है अगर date and time पर आप select करते हो यह check कर देते हो तो आपको इस जगह पर date and time मिलेगी अपनी जो आपकी slide होगी जो भी उसको आप apply to all कर सकते हो सभी slides पर भी नदर आ सकती है और एक slide पर भी नज़र आ सकती है अगर आप चाहें तो यानिकि अगर आप एक पर slide करोगे एक पर आएगी अगर आप सभी पर apply कर दोगे तो यहां से तो सभी पर apply हो जाएगी date and time के बाद अगर आप थोड़ लीची आते हैं यहां आपको slide number मिलता है जो के सेम चीज है जो के हमारे insert menu में date and time के बाद है slide number और इसी तरह footer के चीज है अगर आप footer पर click करते हो slide number पर click करते हूँ slide number भी show होगी वो आपको इस जगह पर show होगी और जो footer होगा वो इस जगह पर show होगा footer में जो बी लिखुँझा भी लिखाँ ओऑ seven वो इस जगह पर show होगा चले हैं देखते हैं मैं फूटर में लिखता हूँ फूटर और इसको हम अप्लाई टो आल कर देते हैं अब देख सकते हैं कि हम्मारा इस जगह पे यानके लेफ्ट साइड पे डेट टाइम आ रहा है कि और में आध्न गफोर रहा है है और मिडमें देखें रमियाद में सेंटर में देख्ट में हमारा फूटर आ र रहा है जो पर कर सकते हैं कि इसके बाद दिखते हैं हम वर्डाट को मैं new stride create करता हूँ new stride create करने के बाद insert menu में जाता हूँ और यहां से word art पर क्लिक करता हूँ यहां से आप देख सकते हैं कि different किसम के styles already available है आप इन से कोई भी यहां से कोई भी style पिक करके उसे use कर सकते हो जिस आपने simply करना क्या है यहां पर आप text को remove करके अपना custom text इंटर करना होगा और कुछ भी नहीं करना चलें देखते हैं किसी को एक को insert करके for example मैं इसी को करता हूँ और यह देखें यह text है जिस आपको text इंटर करना हो जो आपने text इंटर किया होगा वो already जो यह built-in design है इसमें change हो जाएगा for example मैं यहां पर करता हूँ insert यह देखें insert same वो ही words में लिखा गया जो के थी और अभी यह selected है तो यहां से हम format में जाकर इसका style change कर सकते हैं outline style अगर आप word को change करना जाहें तो आप इदर से कर सकते हूँ यहां से आप word के style को change कर सकते हूँ इसके बाद हम देखते हैं insert में object क्या चीज़ है object के लिए हम एक new slide क्रिएट करता हूँ और यहां से insert में जाकर object क्लिक करता हूँ यहां से देख सकते हैं अब object type अब किसी भी किसम की file यहां पे insert कर सकते हूँ वो कोई भी हो सकती है, Excel के मतलब हो सकती है, Photoshop के मतलब हो सकती है, images हो सकती है, कुछ भी हो सकता है for example, मैं धर से Microsoft worksheet insert करता हूँ इस पर click करो और ok कर दो अब देख सकते हैं कि आपके powerpoint में या आपके powerpoint presentation में एक आपके पास slide आ चुकी है या यह कहलें कि आप एक object आ चुका है जो कि Excel की sheet है यहां से totally formatting होगी वो Excel के थ्रू होगी क्योंकि Excel की sheet है इसलिए Excel object है और Excel ही यहां पे आपका complete menu है यहां से आप इस slide की या इस object की जैसे चाहें वैसे ही formatting कर सकते हैं आप कुछ भी लिख सकते हैं कुछ भी calculation कर सकते हैं कुछ भी कर सकते हैं जो आप Excel में कर सकते हो वो ही आप इधर कर सकते हो नेम्स लिख सकते हो चार्ट ना सकते हो जो कुछ मर्जी कर सकते हो इसके बाद अगर आप insert में देखो तो हाँ पर equation का option है इसे देखें equation video audio video audio insert कर सकते हैं यह simple है जैसे हम shapes वगधर इंसर्ट करते हैं यह आप video audio insert कर सकते हो इस्सी तरह अगर आप equation insert करना जाते हो मैं equation के लिए के new slide की जिरिट करता हूँ यह देखें अब equation में insert में जाकर आप equation पर देखें equation में different किसम की equations already available है यहांसे आप कोई भी equation use कर सकते हो for example मैं पहली करता हूँ यह देखें यहां से आप कोई भी equation create कर सकते हो अब यह देखें यह equation आगे built-in है already अगर हम चाहूँ तो a को change कर सकता हूँ यह जगा अब कुछ लिएक सकते हैं for example b यह pi आ रहा है तो हम यहां पे कुछ भी insert कर सकते हैं अगर हम simply design में जाते हैं तो यहां पे देखें different किसम की shapes और signs हैं जो के हम insert कर सकते हैं for example मैं यह करता हूँ sin theta और इड़र से मैं sin theta ही कर लेते हैं यह देखें shapes को सब्सक्राइब बढ़ा करता हूँ यह देखें sign आ गया और यहां भी आप जो भी लिखोगे वो add हो जाएगा for example मैं भी लिखता हूँ right तो यहां से आप कोई भी shape sorry कोई भी equation कर सकते हो यह दा हमारा complete insert अगर आपने मेरे पहले lecture नहीं देखें तो आप वो देख सकते हो part 1, part 2 or part 3 thank you so much for watching please subscribe to my channel for my future videos allah feez कि कुल कुल बूण èn झाल झाल